निमरित कोर आलुवालिया के सबसे अच्छे दोस्त और बिग बॉस सीजन 16 के सबसे पॉपलर कंटेशन अबदूर रोजी खान की री एंट्री को लेकर एक लेटेस्ट और बड़ी खबर लेकर हम आपके सामने आगे हैं जी हाँ अब पूरी तरह से कन्फरम हो चुका है कि आखिर क्या अबदूर रोजी खान गर के अंदर दुबारा आएंगे या फिर नहीं आएंगे जी हाँ आपको बता दें कि घर के बाहर कई खबरे चल रही हैं बड़े बड़े मीडिया रिपोर्ट्स भी बड़ी बड़ी ख हैरान होने वाले हैं बिग बॉस के मेकर्स ने अब अब अबदूर रोजी खान की री एंट्री को लेकर एक सबसे बड़ा फैसला ले लिया है और आप उस फैसले को सुनने के बाद काफी जादा हैरान होने वाले हैं क्यूंकि मेकर्स के इस फैसले को सुनने के बाद आपको तो यकीन ही नहीं होगा कि आखिर मेकर्स ने ये फैसला क्यूं लिया है इसके पेचे की कौन सी बड़ी वज़ा थी आखिर क्या है पूरी खबर चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को जरूर आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस हफते घर से अबदूर रोजी खान बेगर हो गए हैं चार कंटेस्टन जो हैं वो घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट थे जिसमें शालीन भानोड का नाम शामिल था टीना दत्ता का नाम शामिल था साजित खान भी वहीं शिव ठाकरे भी घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट थे लेकिन इन चारों में से कोई भी ऐलिमिनेट नहीं हुआ बलकि अबदूर रोजी खान को घर से बेगर कर दिया जिसके बाद खबर ही आई कि अबदूर रोजी खान बिमारी के चलते नहीं बलकि कुछ उनक कंट्री में कई शोज हैं जिसके चलते अब उन्होंने बिग बॉस सिजन 16 को छोड़ दिया है और वो हमेशा हमेशा के लिए घर से बाहर चलेगे हैं अब रोजी खान की टीम बिग बॉस के मेकर से काफी लंबे समय से बात कर रही थी जिसके चलते अब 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 रोजी खान ह कि इस आने वाले रविवार को बिग बॉस के घर के अंदर अब दुबारा आएंगे लेकिन अब ऐसा नहीं है डेड तो फिक्स नहीं की गई है लेकिन ये पूरी तरह से कंफर्म हो चुका है कि अब दूर रोजी खान एक बार फिर से घर के अंदर एंट्री लेने वाले हैं लेकिन अब 100% कंफर्म हो चुका है कि आने वाले कुछी दिनों में एक बार फिर से अब्दूर रोजी खान घर के अंदर खेलते, कूदते, बातें करते और नाचते हुए नजर आने वाले हैं तो आप इस खबर को लेकर कितने एक्साइटड हैं हमें कमेंट करें और बिग बहुत सजुड़ी हर एक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें